नमस्कार, मैं राकेश प्रजापत आज आप सभी नर्सेज के लिए एक नई वैकेंसी लेके आ गया हूं। आप सबके लिए नई CHO की भर्ती आ चुकी है, जिसमें 350 पोस्ट होने वाली है। ऑनलाइन फॉर्म भी स्टार्ट हो गए हैं और आपकी सैलरी यहाँ पे बीस हज़ार रुपये प्लस पंद्रह हज़ार रुपये है वो इंसेंटिव यहाँ पे मिलने वाला है। तो भर्ती की पूरी जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देख लेना है। चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, पास मेरा बेल आइकन दबाएं, ऑल का जो नोटिफिकेशन है उस पर क्लिक जरूर करें ताकि Nursing Trends के आगे आने वाले अपडेट को आप कभी मिस नहीं करोगे। आज जिस वैकेंसी की अपने बात कर रहे हैं, इस वैकेंसी को निकाला Baba Farid university of health sciences Faridkot Punjab ने। तो पंजाब की CHO vacancy ये होने वाली है। इस साइट को आपको ओपन करना है, ऐसा होम पेज आपको दिखाई दे जाएगा। अगर साइट आपको नहीं पता है तो नीचे वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उस पर लिंक दे दिया, उस पर क्लिक करते ही सीधे इस होम पेज पे पहुंचेंगे। इस होम पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते ही आपके सामने ऊपर ही ऊपर यहाँ पे देखो ब्लिंक कर रहा है, new click here to apply for community health officer. ये CHO की अप्लाई करने का लिंक है वो आ गया है और फॉर्म है वो ऑनलाइन स्टार्ट हो गए हैं। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन है वो दिखाई दे जाएगा। ये रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे आपके लिए कॉलम है वो आ चुका है। यहाँ पे एग्जाम का सिलेबस क्या होगा वो आ जाएगा और इम्पोर्टेंट डिटेल है वो भी मैं आपको भी डाउनलोड करके बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे 8/7/2022 को ये नोटिफिकेशन है, विज्ञप्ति आई है, पब्लिक नोटिस आपके सामने आ चुका है। इसमें लिखा 350 पोस्ट है वो community health officer की पंजाब नेशनल हेल्थ मिशन के तहत होने वाली है। फॉर्म है वो 12/7/2022 से स्टार्ट हो चुके हैं और 25/7/2022 तक फॉर्म भरे जाएंगे और आठ सात आठ यानी 7 अगस्त 2022 को आपका है वो रिटन टेस्ट भी होने वाला है। तो बहुत अच्छी बात है, पूरी डेट शीट यहाँ पे दे दी गई है और जल्द ही आपका एग्जाम होकर आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। तो अब सबसे पहले यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट डिटेल है वो देख लेते हैं। इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, सबसे बड़ी बात यही होने वाली है, और कौन अप्लाई नहीं कर सकता है, आखिर में पूरी चीज़ें ये देख लेते हैं। नेशनल हेल्थ मिशन पंजाब की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है और इसमें साफ साफ लिखा गया है जिन लोगों ने बीएससी नर्सिंग की है, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की है और इस कोर्स के साथ इंटीग्रेटेड ब्रिज प्रोग्राम सर्टिफिकेट है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा post basic BSc nursing, BSc nursing जिन लोगों ने की है और करने के अलावा छः महीने का अगर किसी के पास कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट का कोर्स है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपके अगर पास बीएमएस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। BSc nursing, post basic BSc nursing है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ सर्टिफिकेट का कोर्स नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हैं वो लिखी गई है। मेन शर्त यहाँ पे रख दी गई है कि पंजाब नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन है वो होना चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं।
और आपकी जो टेंथ है, मैट्रिक स्टैंडर्ड है, वो भी पंजाबी सब्जेक्ट उसमें होना चाहिए। सैलरी है वो बीस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार मैंने पहले ही बता दी। टोटल पोस्ट है वो तीन सौ पचास यहाँ पे रहने वाली है। आपके लिए फिर से बता देता हूँ, अट्ठारह से सैंतीस साल के एज के कैंडिडेट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम फॉर्म की फ़ीस लगेगी जनरल और अदर कैटेगरी के लिए यहाँ पे ग्यारह सौ अस्सी रुपये और शेड्यूल कास्ट के लिए यहाँ पे पाँच सौ नब्बे रुपये की फ़ीस है वो रहने वाली है। रिटन टेस्ट आप सबका यहाँ पे होने वाला है। रिटन टेस्ट में आपको मिनिमम है वो थर्टी फाइव मार्क्स है वो लेके आने हैं सभी कैटेगरी में, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। इस तरह से आपका यहाँ पे पंजाब CHO की वैकेंसी का पूरा शेड्यूल, एग्जाम का पैटर्न वो सब कुछ रहने वाला है। पंजाब नर्सिंग काउंसिल से जिनका रजिस्ट्रेशन है वो इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope video आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना और सभी नर्सिंग फ्रेंड्स का शेयर जरूर कर देना।